oracle database सीखने के लिए हमारे चैनल LearnCoding को सब्सक्राइब करें।
आज का हमारा टॉपिक है sql introduction. तो इस वीडियो में हम आपको sql language का इंट्रोडक्शन बताएंगे कि ये क्या होता है, इसका पूरा नेम क्या है, इसका यूज़ क्या है और इसे किस काम के लिए डेवलप किया गया। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। What is sql full explanation, मतलब इस एक वीडियो में आप sql language के बारे में सारी चीज़ें सीख पाओगे। तो ये होता क्या है, SQL stands for structured query language. ठीक है, sql का पूरा नाम होता है structured query language. Every relational, ठीक है, every relational database software interact with a language known as sql। जितने भी रिलेशनल डेटाबेस हैं जैसे Oracle, MySQL, MS Access, जो कि रो कॉलम के फॉर्मेट में अपने डेटा को स्टोर करते हैं, वो सभी एक लैंग्वेज का यूज़ करते हैं, उसका नेम है sql। ठीक है, sql एक लैंग्वेज है, ना कि डेटाबेस। आपको एक बात अपने माइंड में इनपुट कर लेनी है। ठीक है, क्यों सभी डेटाबेस इस लैंग्वेज का यूज़ करते हैं? Because it's a simple English like language. क्योंकि sql जो लैंग्वेज है वो सिंपल इंग्लिश लैंग्वेज के जैसा होता है, इसे यूज़ करना, इसमें काम करना बहुत आसान होता है। ठीक है, इसमें बस हम इंग्लिश लैंग्वेज की तरह क्वेरी पास करते हैं और हम अपने किसी भी डेटाबेस में काम कर सकते हैं। तो ये जो sql language है इसका गाइडलाइंस कौन प्रोवाइड किया गया है, कौन किया है? Which guidelines are provided by standard organisation ANSI, American National Standard Institute. ये जो ऑर्गेनाइजेशन है इसी ने क्या किया है, sql language को लाइसेंस प्रोवाइड किया है, इसके गाइडलाइंस को इसी ने प्रोवाइड किया है। ANSI organisation का नेम है। ठीक है, तो इस गाइडलाइंस को सारे डेटाबेस ने एक्सेप्ट किया है। Adopted by all database vendors like Oracle, MySQL, Microsoft etcetera. जितने भी स्टैंडर्ड डेटाबेस है Oracle, MySQL, Microsoft, ये सभी उस गाइडलाइंस को एक्सेप्ट किए हैं जिसे ANSI ने प्रोवाइड किया है। तो यहाँ पे आपको sql language के बारे में मैं आपको तीन बात बता देता हूँ। sql एक लैंग्वेज है, ना कि डेटाबेस। इस sql language का यूज़ Oracle, MySQL, Microsoft, ये सभी स्टैंडर्ड रिलेशनल डेटाबेस यूज़ करते हैं अपने डेटा को एक्सेस और मैनिपुलेट करने के लिए। ये होता है sql language. तो ये जो sql language है ना, ये काफ़ी कॉम्प्लेक्स लैंग्वेज था, काफ़ी बड़ा था, इसमें काम करना बहुत मुश्किल होता था। इसीलिए लोगों ने क्या किया, and SQL is very complex language. To reduce its complexity it can sub categorized into five sub languages. इसीलिए लोगों ने क्या किया, इस sql language के इसकी कॉम्प्लेक्सिटी को रिड्यूस करने के लिए इसे पांच सब कैटेगरी में डिवाइड कर दिया। पहला का नाम है DDL। इसका पहला कैटेगरी का नाम लोगों ने DDL रखा, जिसका पूरा मतलब होता है डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज।
इस DDL के अंदर पांच कमांड आते हैं, पांच क्वेरी आता है। पहला क्रिएट, जिसकी मदद से हम टेबल को क्रिएट कर सकते हैं। ड्रॉप, जिसकी मदद से हम टेबल को हमेशा के लिए डेटाबेस से परमानेंट डिलीट कर सकते हैं। ट्रंकेट, जिसमें हम टेबल के सिर्फ डेटा को डिलीट कर सकते हैं, टेबल के स्ट्रक्चर को रहने दे सकते हैं। अल्टर, अल्टर की मदद से हम टेबल में कुछ भी अल्टरिंग ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। और रीनेम की मदद से हम टेबल के नेम को रीनेम कर सकते हैं। तो ये फाइव कमांड्स जो हैं वो DDL में रखे गए हैं, जो कि पहला सब कैटेगरी है sql लैंग्वेज का। ये ना डेटाबेस के ऑब्जेक्ट से डील करते हैं, यानी टेबल, व्यू, इन सभी से, ठीक है। सेकंड होता है सब कैटेगरी sql लैंग्वेज का DML। DML का पूरा नाम होता है डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज। इस DML में तीन क्वेरी आता है, पहला इंसर्ट, अपडेट, तीसरा डिलीट। तो इंसर्ट की मदद से हम जो भी टेबल क्रिएट किए थे यहाँ पे उसमें डेटा इंसर्ट कर सकते हैं। अपडेट की मदद से अगर मान लो हमें किसी भी डेटा को अपडेट करना है तो हम अपडेट कर सकते हैं। अगर हमें कोई भी चीज़ डिलीट करनी है तो हम डिलीट क्वेरी की मदद से उसे डिलीट कर सकते हैं। तो ये हो गया DML। अब बात करते हैं तीसरे सब कैटेगरी लैंग्वेज की, DQL, जो कि sql का ही पार्ट है, डेटा क्वेरी लैंग्वेज। इसको आप डेटा रिट्रीवल लैंग्वेज भी बोल सकते हैं। इसमें एक ही क्वेरी आता है, सेलेक्ट। सेलेक्ट की मदद से हम क्या कर सकते हैं, जो भी रिकॉर्ड हमने डेटाबेस में इंसर्ट किया है उसे हम सेलेक्ट की मदद से देख सकते हैं। अभी हमारा फोर्थ नंबर पे आता है DCL। DCS, DCL का पूरा नाम होता है डेटा कंट्रोल लैंग्वेज। ये क्या करता है, पूरे डेटाबेस को कंट्रोल करने का काम करता है, यानी ग्रांट और रिवोक दो कमांड इसमें आते हैं। अगर हम किसी को ग्रांट प्रोवाइड कर देंगे तो हमारे डेटाबेस के डेटा को कोई और भी एक्सेस कर सकता है जिसे हम ग्रांट दे रहे यानी परमिशन दे रहे। और रिवोक क्या करता है, जो भी परमिशन यहाँ से हमने ग्रांट किया है दूसरे यूज़र को, रिवोक क्या करेगा, उस परमिशन को वापस लेने का काम करता है, है ना, बैक करने का काम करता है। तो ये दोनों जो है ये डेटा को कंट्रोल करने के लिए, डेटाबेस को कंट्रोल करने के लिए ये कमांड यूज़ किया जाता है, ग्रांट और रिवोक। इसके अलावा एक और कैटेगरी है sql लैंग्वेज का, चलिए हम उसके बारे में भी आपको बता देते हैं। TCL हमारा फिफ्थ सब कैटेगरी हो गया है sql लैंग्वेज का। इसका मतलब होता है ट्रांजैक्शन कंट्रोल लैंग्वेज। इसमें कौन-कौन से क्वेरी आते हैं, कमिट, रोलबैक, सेव पॉइंट। तो अभी ये हो गए हमारे फाइव सब कैटेगरी sql लैंग्वेज को। तो हमने इस वीडियो में आपको क्या-क्या बताया, चलिए हम आपको समराइज करके बताते हैं। सबसे पहले हमने आपको बताया sql क्या होता है। sql एक लैंग्वेज है, ना कि डेटाबेस है, जिसका यूज डेटाबेस करता है अपने डेटा को मैनिपुलेट करने के लिए।
फिर हमने बताया कि कैसे sql लैंग्वेज को 5 सब कैटेगरी में डिवाइड किया गया है इसकी कॉम्प्लेक्सिटी को रिड्यूस करने के लिए। तो अभी आप यहाँ पे जो 5 सब कैटेगरी देख पा रहे हैं, आने वाले वीडियो लेक्चर में हम क्या करेंगे, इन सभी का सेपरेट वीडियो बनाएंगे, एक एक कैटेगरी का एक एक वीडियो बनाएंगे, प्रैक्टिकल के साथ इन सभी क्वेरी को हम आपको प्रूव करके दिखाएंगे कि कैसे इनमें काम करना है, इनका यूज़ कैसे करना है। अगर ये वाला वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर दीजिए।